डिस्कस करने वाले हैं biology टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू और इस सीरीज का होने वाला है ये पार्ट नंबर सिक्स, यानी पहले पांच पार्ट हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। तो पहला प्रश्न है, चेचक के लिए टीका किसने प्रदान किया था, या यूं कह सकते हैं कि चेचक के टीके की खोज किसने की थी। तो ये की थी option number A Edward Jenner ने। ध्यान रखना है, इसका सही जवाब है option number A Edward Jenner. यानी चेचक के लिए जो टीका प्रदान किया था, जो टीके की खोज की थी, ये एडवर्ड जेनर ने की थी। नेक्स्ट है नंबर दो, रक्त समूह यानी कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी। तो ब्लड ग्रुप की जो खोज की थी option number C Karl Landsteiner, Karl Landsteiner ने की थी। नेक्स्ट है नंबर तीन, नंबर तीन है शरीर में कैल्शियम ऑक्सीलेट की बहुत ज़्यादा मात्रा कारण बनती है, यानी किसका कारण बनती है। शरीर में कैल्शियम ऑक्सीलेट की बहुत ज़्यादा जो मात्रा होती है ये किसका कारण बनती है। तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी पथरी का। नेक्स्ट है नंबर चार, ऑस्टियोपोरोसिस किस रोग से संबंधित है। ऑस्टियोपोरोसिस ये संबंधित है ऑप्शन नंबर ए हड्डी से। किससे? हड्डी से, ऑस्टियोपोरोसिस। नेक्स्ट है नंबर फाइव, नंबर फाइव है आनुवांशिकता के नियम किसने प्रस्तावित किए थे। आनुवांशिकता के नियम तो ये किए थे option number C Gregor Mendel ने, ग्रेगर जॉन मेंडल ने। नेक्स्ट है नंबर सिक्स, आनुवांशिक यानी आधुनिक आनुवांशिकी का जनक किसे माना जाता है। आधुनिक आनुवांशिकी का जनक ये माना जाता है option number B Gregor John Mendel को। नेक्स्ट है नंबर सेवन, नंबर सेवन है जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था। जैव विकास को सबसे पहले किसने समझाया, तो ये समझाया था ऑप्शन नंबर डी लेमार्क ने। सही जवाब है लेमार्क। नेक्स्ट है मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन, देखिए पुनर्योजन है, ठीक है, यहाँ पर पह बनेगा, तो पुनर्योजन शक्ति होती है, सबसे कम पुनर्योजन, तो ये होती है ऑप्शन नंबर ए मस्तिष्क कोशिकाओं में, यानी मस्तिष्क कोशिकाओं में सबसे कम जो है पुनर्योजन की शक्ति होती है। नेक्स्ट है नंबर नाइन, कौन सा एंजाइम पेट के अंदर प्रोटीन के पाचन में शामिल होता है। कौन सा एंजाइम? ये होता है पेप्सिन, ध्यान रखना है पेप्सिन। नेक्स्ट है नंबर दस, लार किसके पाचन में मदद करती है। लार ये करती है ऑप्शन नंबर बी स्टार्च के पाचन में। लार किसके पाचन में मदद करती है? स्टार्च। नंबर इलेवन है भोजन से प्राप्त ऊर्जा को कैसे मापा जाता है। भोजन से प्राप्त ऊर्जा को तो ये मापा जाता है कैलोरी में। नेक्स्ट है ट्वेल्व, शरीर के किस भाग में पित्त रस का उत्पादन होता है। शरीर के किस भाग में, तो ये होता है ध्यान रखना यकृत में। जो पित्त स्रावित होता है या पित्त का निर्माण होता है कहाँ पर होता है? यकृत में होता है।
नेक्स्ट है प्रश्न नंबर तेरह, कौन सा विटामिन रक्त के स्कंदन का कार्य करता है? रक्त के स्कंदन का ये करता है ऑप्शन डी विटामिन के। नेक्स्ट है फोर्टीन, निम्न में से कौन सा विटामिन ए का एक अच्छा स्रोत है? विटामिन ई का अच्छा स्रोत तो ये होती हैं ताज़ा सब्जियां, ताज़ा सब्जियां। नेक्स्ट है फिफ्टीन, किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो ऑप्शन सी विटामिन सी की कमी से, ये खट्टे फलों में पाया जाता है। सिक्सटीन है प्लाज्मा रक्त का एक घटक है, यह होता है, यानी कि ये क्या होता है? जो प्लाज्मा है देखिए रक्त में पाया जाता है लगभग साठ परसेंट। अब ये क्या होता है यानी तो हमको ऑप्शंस दिए गए हैं और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए द्रव यानी कि लिक्विड होता है। नेक्स्ट है नंबर सेवनटीन, प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है? देखिए प्लाज्मा जल का, ओ सॉरी रक्त का भाग है लगभग साठ परसेंट होता है और ध्यान रखना प्लाज्मा जो पदार्थ होता है उसकी चौथी अवस्था भी होती है। अब ये क्वेश्चन है प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है प्लाज्मा के अंदर, तो ये होता है नाइन्टी परसेंट यानी कि नब्बे। मानव रक्त के पीएच मान का यानी पीएच का अनुमानित मान क्या है? पीएच मान कितना होता है मानव रक्त का? ये होता है option number A seven point four, seven point four. Next nineteen, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा होता है? यानी जो घोंसला बनाकर रहता है, तो ये होता है option number B king cobra. Next है ट्वेंटी, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? तो क्या होती है? कोशिका यानी कि सेल्स को जीवन की मूलभूत इकाई कहा जाता है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। आई होप वीडियो पसंद आई, उसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।